नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है यूट्यूब चैनल मंडी भावराज में। दिनेश चंद पाटीदार। और दोस्तों, आलू के पूरी रिपोर्ट देखते हैं, निर्यात कब होगा और कितना आलू का अभी भाव कम हो चुका है। और यूपी का सरप्लस आलू जो है वो श्रीलंका, अफगानिस्तान भी जाएगा और वहाँ पर भी निर्यात किया जाएगा। तो यूपी के सरप्लस आलू को इस बार नेपाल, भूटान और बांग्लादेश के अलावा श्रीलंका और अफगानिस्तान में निर्यात की तैयारी चल रही है। उत्तर प्रदेश राज्य औद्योगिक सहकारी विपणन संघ हापेट ने इस दिशा में महत्वपूर्ण पहल करते हुए आलू उत्पादकों और निर्यातकों के बीच संवाद शुरू कराया है। बात बनती है तो इस साल केवल नेपाल, भूटान और बांग्लादेश ही नहीं, प्रदेश से श्रीलंका और अफगानिस्तान भी आलू का निर्यात किया जाएगा। इसी बीच करीब दो दर्जन से अधिक एपीओ ने भी श्रीलंका और अफगानिस्तान को आलू निर्यात में मदद के लिए हापेड को प्रस्ताव भेजा है। प्रदेश में उत्पादित आलू की खपत और विपणन के गणित को देखें तो कुल उत्पादन का करीब 28 प्रतिशत आलू सरप्लस रह जाता है। यह 28 प्रतिशत हिस्सा 40 से 50 लाख टन है। अगर यह निर्यात हो जाता है तो आलू उत्पादक किसानों को और भी लाभ मिल सकेगा और वे समृद्ध हो सकेंगे। आंकड़े के अनुसार प्रदेश में गत वर्ष एक सौ सैंतालीस पॉइंट सतहत्तर लाख टन आलू का उत्पादन हुआ। इसका करीब इक्यावन प्रतिशत हिस्सा घरेलू खपत यानी खाने में इस्तेमाल हो जाता है। चौदह प्रतिशत हिस्सा अगले साल के बीज के लिए सुरक्षित रखा जाता है, जबकि बमुश्किल सात फीसदी आलू प्रसंस्करण उद्योग में खपत जाता है। बचा अट्ठाईस फीसदी आलू अतिरिक्त या सरप्लस रह जाता है। इसके ही बेहतर तरीके से खपाने की चिंता सरकार की भी है ताकि किसान को इसका लाभ मिल सके। पिछले साल हुए बम्पर आलू उत्पादक को देखते हुए हापेड ने अलग अलग प्रदेशों में बायर सेलर मीट करार यूपी से भारी मात्रा में दूसरे राज्यों, विशेषकर उत्तरी पूर्वी राज्य एवं दक्षिण राज्यों को आलू बिकवाया, जिससे किसानों को काफ़ी लाभ पहुंचा। पिछले साल हुए प्रयास का ही नतीजा था कि यूपी से नेपाल के अलावा भूटान एवं बांग्लादेश भी आलू का निर्यात किया गया। तो प्रदेश में उत्पादित आलू की खपत की स्थिति, यूपी में देश का चौंतीस प्रतिशत से अधिक आलू पैदा होता है और कुल उत्पादन एक सौ सैंतालीस पॉइंट सतहत्तर लाख टन है। खाने में उपयोग पिचहत्तर लाख टन होता है, यानी कि इक्यावन परसेंट। बीजों में उपयोग बीस लाख टन होता है, जो कि चौदह परसेंट है। प्रसंस्करण में उपयोग दस लाख टन होता है, जो कि जीरो पॉइंट सेवन परसेंट है। और सरप्लस आलू चालीस से पचास लाख टन यानी कि अट्ठाईस प्रतिशत है। देश के प्रमुख आलू उत्पादक राज्य कौन कौन से हैं? तो पश्चिम बंगाल, बिहार, गुजरात, मध्य प्रदेश, पंजाब और हरियाणा के अलावा असम प्रमुख आलू उत्पादक राज्य हैं। इसके साथ ही कानपुर, कन्नौज, फतेहपुर, फर्रुखाबाद, आगरा, फिरोजाबाद, हाथरस, अलीगढ़, बदायूं, मैनपुरी, इटावा, मथुरा, बाराबंकी, अयोध्या, सीतापुरा और लखनऊ तथा उन्नाव आदि में आलू का उत्पादन पर्याप्त मात्रा में किया जाता है।
आलू के भाव की बात करें तो फर्रुखाबाद में अभी माटी के मोल पहुंच गए हैं आलू के दाम और अन्नदाता काफ़ी परेशान हो रहे हैं। तो उत्तर प्रदेश के जो फर्रुखाबाद हैं ज़िले के आलू मंडी सातनपुर में आलू के भाव फिर माटी के मोल पहुंच गए हैं। साढ़े तीन सौ रुपये प्रति पैकेट के आलू के भाव आज वहां पर बिकते हुए दिखे हैं और फर्रुखाबाद में आलू को लेकर आसाम के गुवाहाटी ट्रेन में व्यापारी को भारी घाटा पड़ा है। बाहर की मंडियों में भेजे गए आलू में व्यापारियों को अपनी जेब से किराया भी देना पड़ा है। तो आलू के भाव एकाएक गिरने से आलू किसान परेशान हो गया है और चार हज़ार रुपये प्रति क्विंटल बिकने वाला आलू आज सात सौ चालीस रुपये क्विंटल बिकने से किसानों की नींद भी उड़ गई है। मंडी समिति में आलू की आमद 200 मोटर के लगभग प्रतिदिन हो रही है और आड़तियों का कहना है कि साढ़े तीन सौ रुपये से लगा करके साढ़े पाँच सौ, साढ़े छः सौ रुपये तक आलू अभी फर्रुखाबाद मंडी में बिक रहा है। तो आलू की फसल तैयार होने के बाद शुरुआती दौर में ही यहाँ आलू के दाम पहले चार हज़ार रुपये कुंटल खोले गए थे, लेकिन अभी जो वर्तमान स्थिति है वो प्रति पैकेट यानी कि पचास किलोग्राम का जो पैकेट है वो पाँच सौ पच्चीस रुपये और चार सौ पचास रुपये में बिक रहा है, यानी कि नौ रुपये किलो और साढ़े ग्यारह रुपये किलो के लगभग आलू अभी फर्रुखाबाद मंडी में बिक रहा है, जो कि काफ़ी कम दाम है। किसानों की आमदनी के मुकाबले काफ़ी कम दाम है। जितना किसानों ने खेत में आलू का महंगा बीज अपने खेत में लगाया था उसके अनुरूप उनको आमदनी नहीं हो रही है और जो अपना खर्चा लगाया था वो भी नहीं निकल रहा है। तो काफ़ी किसान परेशान हैं। आलू का पहले भूटान से सरकार द्वारा आयात कर लिया गया था काफ़ी मात्रा में, जब आलू के भाव में काफ़ी तेज़ी देखने को मिली थी और आलू के भाव साठ से सत्तर रुपये प्रति किलो पहुंच गए थे, उस समय भूटान से काफ़ी मात्रा में बड़ी संख्या में आलू का आयात किया गया था। अब वर्तमान परिस्थितियां काफ़ी विपरीत बन चुकी हैं, अतः किसानों के जो हैं उनको अच्छा लाभ नहीं मिल पा रहा है और आलू के भाव काफ़ी कम हो चुके हैं। इस पर तुरंत ही सरकार को एक्शन लेना चाहिए और किसानों को ज़्यादा से ज़्यादा लाभ मिले, इसके लिए आलू के निर्यात को पुनः प्र, तुरंत प्रभाव से चालू करना चाहिए, जिससे कि जो भी आलू उत्पादक किसान हैं उनको अधिक से अधिक लाभ हो सके और जो विदेशों में अच्छी आलू की अभी मांग बनी हुई है तो उसके अनुरूप आलू का निर्यात जल्द से शुरू करना चाहिए। किसान भाइयों, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा किसानों तक ये वीडियो पहुंच सके और उनको इस आलू के निर्यात की सूचना भी जो हम आप तक पहुंचा रहे हैं पूरे इस वीडियो में, वह उन तक पहुंच सके। जय जवान, जय किसान, धन्यवाद।